नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Phle Dekho Phle Sikho YouTube channel में स्वागत है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज रेड सब्सक्राइब बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही जो घंटे का आइकन है इसको भी दबा के ऑन कर ले लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए।
दोस्तों आप सभी का Phle Dekho Phle Sikho YouTube channel के नई वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। जी हां दोस्तों, देख सकते हैं प्रधानमंत्री खाद्य सुरक्षा योजना 2019 की नई लिस्ट है जो जारी कर दी गई है। दोस्तों अगर इस लिस्ट में आपका नाम है तो आप सभी किसान भाइयों को मिलेगा फ्री में 35 किलो अनाज, 5 किलो चावल और 35 किलो गेहूं आपको बिल्कुल फ्री मिलेगा हर महीने की महीने। तो दोस्तों किस तरीके से आप जो है इस योजना के अंतर्गत अपना लिस्ट में नाम चेक कर सकते हैं और कैसे आप फ्री में अनाज, चावल और गेहूं जो है प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों 5 जुलाई 2019 को जो मोदी सरकार द्वारा बजट जारी किया गया है, उस बजट के अंतर्गत इस योजना को शामिल किया गया है, खाद्य सुरक्षा योजना 2019 को। इसके अंतर्गत मोदी सरकार जो है हर गरीब किसान वर्ग को फ्री में जो है राशन उपलब्ध कराने वाली है। तो दोस्तों किस तरीके से आपको इस लिस्ट में अपना नाम देखना है, आपको मैं स्टेप बाय स्टेप आपको संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। आप इस वीडियो में शुरू से लेकर आखिर तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरुआत। वीडियो शुरू करूं उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा आग्रह करूंगा, प्लीज इसी तरीके की गवर्नमेंट से संबंधित पल पल की अपडेट अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से देखना चाहते हैं, गवर्नमेंट की जो भी योजनाएं आती है उसका वीडियो मैंने मैं चैनल पे सबसे पहले उपलब्ध करा पाता हूं। इसके लिए दोस्तों आपको हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ना है। किस तरीके से जुड़ पाएंगे, आपको इस वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा है, उसको दबा के हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ जाएंगे। और दोस्तों सब्सक्राइब के साथ ही आपको छोटे से घंटे का निशान सब्सक्राइब के बगल में आपको दिखाई दे रहा होगा राइट साइड में, आपको उसको दबा के भी ऑल नोटिफिकेशन को ओके करना है। इससे यह होगा जैसे ही कोई भी नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन हमारे सामने निकल के आएगी, जैसे ही कोई भी गवर्नमेंट की नई योजना आती है, उसका वीडियो आप सबसे पहले नोटिफिकेशन के माध्यम से देख पाएंगे। और दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों इस वीडियो के नीचे थंबनेल का बटन आपको दिखाई दे रहा है, उसको दबा के आप हमारे यूट्यूब चैनल को और वीडियो को लाइक करें। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों, मित्रों, रिश्तेदारों और मिलने वालों के बीच शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई जो है इस लिस्ट में अपना नाम चेक कर सके और इस योजना का लाभ उठा सके, फ्री में राशन कैसे प्राप्त कर पाएँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो की करते हैं शुरुआत। तो दोस्तों आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के अंतर्गत किसी भी ब्राउजर के अंतर्गत आपको गूगल का न्यू पेज ओपन करना है और सर्च बार में आपको टाइप करना है एफ एस सी। जैसे ही आप यहाँ पे टाइप करेंगे एफ एस सी और इसे करना है आपको सर्च। जैसे ही आप सर्च करोगे एफ एस सी को तो इस आपके सामने इस तरीके से सॉरी दोस्तों, आपको टाइप करना है F C S food corporation system. जैसे आप यहाँ पे टाइप करोगे एफ सी एस और आपको करना है इसे सर्च। जैसे आप इसे सर्च करोगे तो आपके सामने इस तरीके से सबसे पहले आपको जो साइट दिखाई देगी W H T T P slash F C S U P dot G O V dot in. तो आपको यहाँ पे rashan card दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको करना है क्लिक। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे जो सबसे पहले साइट आपके सामने ओपन होगी, इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं खाद्य आपूर्ति एवं रसद विभाग उत्तर प्रदेश सरकार। दोस्तों मैं यूपी से हूँ, तो आप जिस भी क्षेत्र से वीडियो देख रहे हैं और अगर आप अपने क्षेत्र की लिस्ट देखना चाहते हैं तो दोस्तों आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने राज्य का नाम जो है हमें बता सकते हैं, ताकि मैं आपके राज्य की लिस्ट का वीडियो भी आपको जल्द बता सकूं, या कमेंट करके आप अपने राज्य का नाम बता सकते हैं कि सर हमें इस राज्य की लिस्ट चाहिए, तो आप कमेंट करेंगे तो कमेंट के नीचे मैं आपको साइट का लिंक आपको उपलब्ध करा दूंगा रिप्लाई के अंतर्गत। तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे जैसे ही आप इसको स्क्रॉल करते हुए नीचे लेके आएंगे तो आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी ऑप्शन आ रहे हैं। तो आपको यहाँ पे सेकंड लास्ट ऑप्शन दिखाई दे रहा है एन एफ एफ ए की पात्रता सूची, आपको इसके ऊपर करना है क्लिक। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरीके से नेक्स्ट विंडो ओपन होती है और आप यहाँ पे देख सकते हैं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम एन एफ एस ए की पात्रता सूची खोजें। दोस्तों आप दो तरीके से सूची में अपना नाम देख सकते हैं, एक तो rashan card संख्या से और एक rashan card अन्य विवरण से। मैं दोनों ही आपको बता देता हूँ, वीडियो जरूर थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन आपको संपूर्ण जानकारी मैं एक ही वीडियो में उपलब्ध कराने वाला हूँ, तो इसके लिए आप इस वीडियो में शुरू से लेकर आखिर तक बने रहिए। तो दोस्तों जैसे ही आप rashan card संख्या पर चेक मार्क लगाएंगे तो आपके सामने इस तरीके से rashan card का ऑप्शन आएगा और आपको यहाँ पे बारह अंकों की जो rashan card संख्या है वो आपको यहाँ पे इनपुट करनी है और यहाँ पे बॉक्स के अंतर्गत आपको मैथ के डिजिट आएंगे, सिक्योरिटी कोड, वो आपको यहाँ पे डाल के आपको खोज के ऊपर क्लिक करना है। दोस्तों अगर कैप्चर कोड नहीं आए तो आपको यहाँ पे दोबारा से रिफ्रेश करके भी आप देख सकते हैं। अब rashan card अन्य जानकारी से आप किस तरीके से देख सकते हैं, तो आप जैसे ही rashan card अन्य विवरण के ऊपर चेक मार्क लगाएंगे तो आपके सामने इस तरीके से नेक्स्ट विंडो ओपन होगी और आपको यहाँ पे क्या क्या इंस्ट्रक्शन फिल करनी है। सबसे पहले यहाँ पे आपके ज़िले का नाम, यहाँ पे क्षेत्र का नाम, यहाँ पे विकास खंड का नाम, यहाँ पे कार्ड का प्रकार और यहाँ पे मुखिया का नाम हिंदी में, और या फिर आप इंग्लिश में लिखना चाहे तो आप यहाँ पे मुखिया का नाम हिंदी में, इंग्लिश में भी इनपुट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मुखिया के पिता का नाम आपको टाइप करना है और उसके बाद आपको ये जो कैप्चर कोड दिखाई दे रहा है ये आपको एज it is यहाँ पे पेस्ट करना है। और ये इंट्रैक्शन छः इंट्रैक्शन फिल करने के बाद आपको यहाँ पे खोज के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आपकी जो rashan card की जो सूची है वो आपके सामने आ जाएगी।
उसके बाद अगर आपके पास ये भी उपलब्ध नहीं है तो आप कहाँ से इस सूची में अपना नाम देख पाएंगे, उसके लिए भी मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों आप जैसे स्क्रॉल करते हुए आपके सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक तो आपको यहाँ पे दिखा रहा है एन एफ एस ए पात्रता सूची, उसके नीचे आपको येलो पट्टी के अंतर्गत आप इसको और स्क्रॉल करते हुए ऊपर लेके जाएंगे तो आपके सामने येलो पट्टी के अंतर्गत देख सकते हैं एन एफ एस ए की पात्रता सूची। यहाँ पे आपको संपूर्ण लिस्ट दिखाई देगी जिसके अंतर्गत आपको अपना नाम खोजना है और वहाँ पे आप ओनली स्वयं का ही देख सकते हैं। उसके बाद जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने, जैसे ही मैं क्लिक करता हूं तो आपके सामने देख सकते हैं इस तरीके से राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम एन एफ एस ए की पात्रता सूची, ये देख सकते हैं दस सात दो हज़ार उन्नीस समय बज के तीन बज के पच्चीस मिनट पे ये अपडेट हुई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको जिले के नाम सौ रहे हैं, जितने भी जिले हैं यूपी के अंतर्गत सभी जिलों के नाम दिखा रहे हैं। आप जिस भी राज्य से देखेंगे तो आपके राज्यों के नाम यहाँ पे दिखाएगा। यहाँ पे पात्र ग्रहणी दिखाएगा, यहाँ यानी कि rashan card, और यहाँ पे लाभार्थियों की संख्या दिखाएगा। यहाँ पे दिखाएगा अंत्योदय, यहाँ पे rashan card और लाभार्थियों की सूची यहाँ पे योग में दिखाएगा, इन दोनों का योग। तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको एक राज्य की दिखा देता हूँ, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ गोरखपुर की, मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैं यहाँ पे जैसे ही गोरखपुर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो हमारे सामने इस तरीके से देख सकते हैं। अब गोरखपुर के अंतर्गत भी दो सूची हमारे सामने निकल के आएगी, आपके सामने भी दो ही सूची आएंगी। यहाँ पे गोरखपुर की देख सकते हैं, ये फर्स्ट में तो नगरीय क्षेत्र है यानी कि रूरल क्षेत्र, और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सॉरी वहाँ पे तो आपको नगरीय क्षेत्र था और यहाँ पे रूरल क्षेत्र है, ग्रामीण क्षेत्र। तो आप अगर ग्रामीण क्षेत्र में हैं, अगर ग्रामीण क्षेत्र से निवास करते हैं और ग्रामीण क्षेत्र की देखना चाहते हैं तो आपको इसके ऊपर चेक करना है, और अगर आप शहरी क्षेत्र में रहते हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र की आपको बता देता हूँ, तो आपको यहाँ पे ब्लॉक के नाम दिखा रहा है, अपने तहसीलों के नाम। तो गोरखपुर में जितने भी ग्रामीण क्षेत्र की तहसीलें हैं सभी के नाम यहाँ पे दिखा रहा है। तो मैं यहाँ पे एक तहसील का नाम सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे यहाँ पे गोला तहसील है, इसका नाम यहाँ मैंने यहाँ पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैं गोला ब्लॉक के ऊपर क्लिक करता हूँ तो हम मेरे सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं गोला ब्लॉक के अंतर्गत जितने भी पंचायत समिति हैं सभी पंचायत समितियों के नाम यहाँ पे मेरे सामने आ रहे हैं। तो आपको यहाँ पे अपनी पंचायत समिति जो है उसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे देख सकते हैं 93 पंचायत समितियों के नाम यहाँ पे दिखा रहा है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे एक पंचायत समिति सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ गोपालपुर। यहाँ पे आप देख सकते हैं 49 नंबर पे गोपालपुर है। तो मैं जैसे ही गोपालपुर सॉरी दोस्तों, ये दूसरी सेलेक्ट हो गई, मैं गोपालपुर सेलेक्ट करता हूँ। तो जैसे मैं गोपालपुर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लॉक जो जिला, यहाँ पे गोरखपुर, ब्लॉक गोला और यहाँ पे ग्राम पंचायत गोपालपुर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दुकानदार का नाम यहाँ पे दिखा रहा है, जो प्रॉपर्टी डीलर है श्री राजेंद्र वर्मा, ग्राम गोपालपुर। और यहाँ पे देख सकते हैं राशन कार्डों की संख्या जो है पाँच सौ बहत्तर, इसके अंतर्गत कितने लाभार्थी जो हैं दो हज़ार तिरानवे, rashan card जो है नाइन्टी सिक्स, लाभार्थी थ्री एटी नाइन और योग आप देख सकते हैं कुल rashan card जो है छः सौ अड़सठ और लाभार्थी जो है दो हज़ार चार सौ बयासी लाभार्थियों को इसके अंतर्गत लाभ जो है दिया जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही आप rashan card के अंतर्गत ये जो संख्या दिखा रहा है इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, अब आपको नाम कैसे देखना है कि हमारा नाम इसमें है या नहीं है, तो आपको यहाँ पे rashan card के अंतर्गत पाँच सौ सत्तानवे दिखा रहा है, सॉरी पाँच सौ बहत्तर, और यहाँ पे अंत्योदय यानी कि यहाँ पे अंत्योदय का मतलब अन्य लेने वाले और यहाँ पे पात्र ग्रहणी का मतलब दोनों चीज़, जैसे चावल और भी जैसे कैरोसिन जो भी गवर्नमेंट द्वारा लाभ दिया जाता है, चावल, पेट्रोल, दाल, इन सभी की यहाँ पे सूची है और अनाज वालों की सूची यहाँ पे है। तो आपको यहाँ पे जो येलो के अंतर्गत दिखाई दे रहा है, सॉरी ब्लू पट्टी के अंतर्गत जो आपको नीला नीला यहाँ पे अक्षर दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर आपको करना है क्लिक। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने प्रत्येक किसान का नाम आएगा जो rashan card इस योजना के लिए पात्र हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं गृहस्थी का वितरण विवरण, सॉरी दोस्तों दुकानदार का नाम, यहाँ पे दुकान संख्या देख सकते हैं, यहाँ पे पात्रता कार्ड का प्रकार देख सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं डिजिटल rashan card संख्या, सभी की rashan card संख्या आपके सामने यहाँ पे शो हो रही है, तो आप ये rashan card संख्या भी देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे rashan card धारक का नाम देख सकते हैं, शांति देवी, सुनीता, गुलाब देवी, शीला देवी। उसके बाद यहाँ पे पति पिता का नाम, यहाँ पे माता का नाम, यहाँ पे कुल यूनिट यानी कि कितने सदस्य हैं और यहाँ पे rashan card जारी होने की और हस्ताक्षर करने की तिथि आप यहाँ पे देख सकते हैं। एक सात यानी कि एक जुलाई, एक जुलाई, एक जनवरी 2019 के सभी हैं। आप यहाँ पे लिस्ट में आपको यहाँ पे नीचे बता दूँ कि कितने नाम है यहाँ पे। तो दोस्तों पाँच सौ बहत्तर नाम है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आप किसी भी rashan card के ऊपर क्लिक करोगे तो उस परिवार की संपूर्ण विवरण आपके सामने आ जाएगा। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे सबसे पहले आपको फर्स्ट में लेके चलता हूँ और यहाँ पे मैं जैसे ये रीना के नाम से आपको दिखाई दे रहा है एट नंबर पे, मैं आपको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा दूं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एट नंबर पे रीना है और आपको यहाँ पे rashan card संख्या है, इसके ऊपर करना है क्लिक। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं इस परिवार की जो भी डिटेल है सारी आ जाती है। rashan card संख्या, कार्ड का प्रकार कैसा है, दुकानदार का नाम, धारक का नाम, यहाँ पे पिता का नाम, यहाँ पे देख सकते हैं माता का नाम, सदस्यों की संख्या चार और उसके बाद उन परिवारों की विवरण आप देख सकते हैं, सदस्य का नाम यहाँ पे आप देख सकते हैं, सदस्य का नाम आप भी यहाँ पे देख सकते हैं, रीना महिला स्वयं, पिता का नाम जनार्दन पुरुष, और यहाँ पे विशाल बेटे का नाम है, और यहाँ पे प्रिंस दूसरे बेटे का नाम है। यानी कि हर प्रकार की आप यहाँ पे जानकारी देख सकते हैं, अपने rashan card से संबंधित जानकारी भी आप यहाँ पे प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो जरूर तेरह मिनट का हो चुका है, लेकिन आपको संपूर्ण जानकारी मैंने यहाँ पे बताई है। अगर आप किसी भी क्षेत्र से ये वीडियो देख रहे हैं और अगर उस क्षेत्र की लिस्ट आप देखना चाहते हैं कि आपको rashan card मिलेगा, राशन मिलेगा नहीं मिलेगा, आपका लिस्ट में नाम है या नहीं है, अगर आपको राशन डीलर बोलता है कि आपका लिस्ट में नाम नहीं है, आपको खाद्य नहीं मिलेगा, तो दोस्तों आप यहाँ पे लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं और आप लिस्ट में अपना नाम भी जुड़वा सकते हैं। तो दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई है तो वीडियो को अभी लाइक करें, ताकि दोस्तों अगर आप वीडियो को लाइक करते हो तो मेरे को भी मोटिवेशन मिलता है और मेरे को अच्छा लगता है कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी लोगों को पसंद आ रही है, ताकि मैं इससे भी अच्छा कंटेंट आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में लेके आ सकूं। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो दोस्तों आपको इस वीडियो के नीचे जो रेड सब्सक्राइब लिखा हुआ दिखाई दे रहा है उसको दबा के हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही दोस्तों सब्सक्राइब के राइट साइड में आपको एक घंटे का निशान दिखाई दे रहा है, छोटी सी बेल का निशान, उसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन को ओके कर लें, ताकि नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन जो भी निकल के आए उसका वीडियो आप नोटिफिकेशन के माध्यम से आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।